से गाइस, आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एसबीआई बैंक के क्रेडिट कार्ड को हम लोग कैसे क्लोज़ करेंगे। हमारे दिमाग में सबसे पहले ये सवाल आता है कि ऐसे कौन से तरीके से हम अपना क्रेडिट कार्ड क्लोज़ करें जिससे बहुत ही जल्दी और बहुत आसानी के साथ हमारा क्रेडिट कार्ड क्लोज़ हो जाए। तो ऑनलाइन क्रेडिट कार्ड क्लोज़ करने के तीन तरीके होते हैं। पहला तरीका होता है आप अपने एप्लीकेशन के थ्रू क्लोज़ कर सकते हो एप्लीकेशन में जाके। दूसरा तरीका होता है Customer Care पे कॉल करके क्लोज़ कर सकते हो। और तीसरा तरीका होता है आप एक ईमेल करके अपने क्रेडिट कार्ड को क्लोज़ कर सकते हो। इसमें तीनों में जो सबसे फास्ट सर्विस है, जो सबसे पहले वर्क करता है, वो होता है ईमेल के ज़रिए से आप अपने क्रेडिट कार्ड को क्लोज़ करते हो। तो देखो, मैं इस वीडियो में आपको तीनों तरीके बता दूंगा, तो आपको जो सही लगे आप उस तरीके से अपना क्रेडिट कार्ड क्लोज़ कर सकते हो। मैं आपको ये बता दूं, अगर आपका नया क्रेडिट कार्ड आया है, अभी अभी क्रेडिट कार्ड आया है, आपने उसे एक्टिवेट भी नहीं किया और आप उसे क्लोज़ करना चाहते हो, तो आपके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन रहेगा, वो है ईमेल का। आप ईमेल करके क्रेडिट कार्ड को क्लोज़ कर सकते हो। आपने अगर Customer Care पे कॉल करके क्लोज़ करने की कोशिश की तो आपका क्रेडिट कार्ड क्लोज़ नहीं किया जाएगा। आपको बताया जाएगा कम से कम तीन महीने तक का आप वेट करो, उसके बाद आपका क्रेडिट कार्ड क्लोज़ किया जाएगा। तो इसलिए हमेशा मैं आपको बोलता हूँ, SBI credit card अगर आपके पास है तो आप उसे ईमेल करके क्लोज़ करें। आपको यहाँ पे ईमेल लिखने की भी ज़रूरत नहीं रहेगी, डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, वहाँ पे आप जाकर ईमेल का फॉर्मेट कॉपी कर सकते हो और पेस्ट कर सकते हो। तो कैसे करना है वो मैं आपको दिखा दूंगा आगे वीडियो में। तो हम लोग चलेंगे पहले वेबसाइट पे और वहाँ पे मैं आपको तीनों तरीके बता दूंगा, Customer Care का नंबर भी बता दूंगा और ईमेल का फॉर्मेट कहाँ से मिलेगा और किस जगह पे ईमेल भेजना है जिससे आपका क्रेडिट कार्ड बहुत ही आसानी के साथ क्लोज़ कर दिया जाएगा। तो चलिए चलते हैं हम लोग वेबसाइट पे।
तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जैसे लिंक पे आप क्लिक करोगे तो इस पेज पे आ जाओगे। यहाँ पे देखिए आपको लिखा है how to best ways close SBI credit card hundred percent work. तो इसमें मैंने बताया है, यहाँ पे देखिए आपको तीन तरीके हैं। पहला है sending an email to cancel the credit card, दूसरा है cancel a credit card by SBI card app, और तीसरा है cancel a credit card by calling customer care. तो सबसे पहले वाले की बात करते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए कि ये है sending an email to cancel the credit card. Email format यहाँ से आपको मिल जाएगा। सबसे पहले मैं आपको ईमेल करके दिखा देता हूँ। आपको यहाँ से इसको करना है कॉपी और नीचे तक आप करोगे यहाँ पे कॉपी, और ये कॉपी हो गया। आप आओगे अपनी ईमेल पे, ईमेल पे आने के बाद यहाँ पे आप इसे सीधे से पेस्ट कर दोगे। सब्जेक्ट में यहाँ पे आपको लिख देना है, कुछ भी आप लिख सकते हो, कैंसिलेशन लिख सकते हो, कैंसिलेशन क्रेडिट कार्ड रिक्वेस्ट, ठीक है।
और नीचे हो गया dear S B I card, due to personal reason I don't need the credit card, hence I request you to cancel my credit card number. यहाँ पे सिर्फ आप अपने क्रेडिट कार्ड का नंबर लिख देना, यहाँ पे अपना आपको नंबर लिखना है। और फिर उसके बाद नीचे आप आओगे तो further details of the card, तो full name on the card, यहाँ पे आपको अपना नाम लिखना है जैसा कार्ड पे नाम है। फिर ऐसा ही यहाँ पे जैसे आपने नंबर अपना लिखा ऊपर नंबर लिखना है। यहाँ पे एक्सपायरी डेट आपको लिख देनी है, उसके नीचे आपको मोबाइल नंबर लिखना है और फिर उसके नीचे आपको अपनी ईमेल आईडी लिख देनी है। उसके बाद this letter confirm that request at any update to my credit report should reflect the account was close at my request, thanking you, नीचे अपना नाम। उसके बाद देखिए आपको भेजना कहाँ पे है, टू में जाना है और टू में यहाँ पे आपको लिखना है customer care at the rate S B I card dot com. तो पहली ईमेल आईडी आपको ये ले लेनी है, स्पेलिंग आप देख लेना, C U S T O M E R C A R E at the rate S B I card dot com. फिर उसके बाद यहाँ बगल में आप फिर आना, सी सी पे आना, तो customer service head at the rate S B I card dot com ये लिख लेंगे। तीसरी जो ईमेल आईडी रहेगी वो रहेगी नोडल ऑफिसर की, nodal officer at the rate S B I card dot com. तो ये तीन ईमेल आईडी आपको भेज देनी है इन पे। आपका हो गया पूरी मेल आपकी कंप्लीट हो गई, जैसा मैंने बताया आपको वैसा कर लेना है और यहाँ सेंड बटन पे आप क्लिक कर दोगे तो ये हो गया मेल कि आपको मेल कैसे लिखना है। अब दूसरी चीज़ हम लोग यहाँ पे आ जाते हैं, अब और आर्टिकल में देख लेते हैं। देखिए cancel a credit card by S B I card app. आप S B I card app से कैसे क्लोज़ करोगे, तो फर्स्ट स्टेप है आपको S B I card app पे जाना है। सेकंड स्टेप में बताया गया है कि आपको लॉगिन करना है। थर्ड स्टेप में बताया गया है लॉगिन होने के बाद आपको डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। फोर्थ स्टेप में आपको ऊपर जो थ्री डॉट लाइन होती है उस पर आपको क्लिक करना है। फिफ्थ स्टेप में बताया गया है कि क्लिक करने के बाद आपको सर्विसेज का एक ऑप्शन आएगा, उस पर आपको क्लिक करना है। सिक्स स्टेप पे शो सर्विसेज आया जाएगा, तो सर्विसेज में आपको दिखेगा स्क्रॉल डाउन करने के बाद नीचे आप देखोगे तो वहाँ पे लिखा रहेगा कार्ड क्लोज़र रिक्वेस्ट और एट स्टेप है क्लोज क्रेडिट कार्ड को सेलेक्ट करना रहेगा, रीज़न बताना रहेगा। नाइन स्टेप चूज़ अदर कर लेना आप और कुछ भी उसमें लिख देना रहेगा, आप कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हो रीज़न में। और टेंथ स्टेप जो होता है एक ओटीपी आएगा आपके मोबाइल नंबर पे, वेर आपको ओटीपी सबमिट करना है और आपका कैंसिलेशन रिक्वेस्ट पहुंच जाएगा। फिर उसके बाद नीचे देखेंगे cancel a credit card by calling customer care. तो Customer Care पे कॉल करने के लिए यहाँ पे चार नंबर दिए गए हैं, one eight six zero five double zero one two nine zero से लेके लास्ट का जो three nine zero two zero two zero two है, इसके पहले आपको अपने शहर का एस टी डी कोड लगाना है। ये नंबर सबसे पहले अगर आप कॉलिंग करोगे तो इस नंबर पे सबसे पहले कनेक्ट होता है और जो टोल फ्री नंबर है उस पर बहुत बार ट्राई करने के बाद ही कनेक्ट होता है। तो यहाँ पे भी आप कॉल करके अपने क्रेडिट कार्ड को कैंसिल करा सकते हो, लेकिन जो सबसे आसान तरीका है वो मैंने आपको बता दिया कि आप एक ईमेल लिखकर अपने क्रेडिट कार्ड को कैंसिल करा सकते हो। तो जैसा मैंने बताया वैसा आप ईमेल करके अपने क्रेडिट कार्ड को क्लोज़ करा सकते हो। और अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें, शेयर करें, जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुँचे।